हल्लो एब्रिवन कैसे हैं आप सभी हाई दिस इस अनाया वैलकम बैक टु मैं ब्लॉग दिस इस बाइ फर्स्ट ब्लॉग और हाँ दोस्तों मैं यह ब्लॉग थोड़ा लंबा करना चाहती हूं यूकि इससे पहले मैंने एक फर्स्ट ब्लॉग डाला है वो बहुत ही शॉट है हां जी और यह मेरा बालकनी टूर है मैं आपको बालकनी दिखाती हूं और मैं आपको एंट्रिंग दिखाती हूं यह हमारा घर है और यहां से हमारी बालकनी शुरू होती है जहां हम मैंने अपना यूटिलिटी एरिया बनाया है यहां पर हमारे सारे कपड़े सूख जाते हैं यह देखिए मैंने रस्तियां बांदी हुई है जिसे हमारे और यह दिस इस माई निव वाशिंग मशीन जिसमें म मशीन में लगा रखी है और यहां हमने अपनी बेटी का छोट ऐसा एक जूला टैंपरेली जूला बनाए हुआ है है ना दोस्तों अगर कोई चीज फ्री में हो रही है तो उसको क्यों ना करें हम पहले हमने सोचा था इसके लिए एक जूला लेके आए बट इससे हमारा काम चल रहा है और इससे हमारी बेटी बDadian खुख होती है इसका नाम अनाया है और यह मेरी बेटी बहुत ही वीडियो इसको पसंद करती है और यह कहती है ममा मुझे जुला दो क्योंकि यह रुक गई है और मैंने इसको जुला दिया यह मेरी मशीन है और यह हमारा मेरे हस्बंड को मिला हुआ है और यहां मेरे नीचे मशीन का पाइप दिया हुआ है और यहां से हम लोग डारेट पानी ले रहते हैं हलो यह देखिए और यहां मैं बहुत सफाई रखती हूँ और मेरा एक एक चीज सफाई रहती है सफाई रहता है और यह वीडियो है जो हमारे घर से रिलेटिव है और हम जो एक्टिविटीज करते हैं यह देखिए दोस्तों यह हमारे फ्लैट्स का बहर का भी हुए यह देखिए है ना मज़ेदार यहां पे मोर भी आती है यहां पे बहुत सारे कबूतर भी है जिससे मैंने अपना यहां का एरिया ना यहां मारे कबूतर अंदर आ जाते थे मैंने यह अपने हस्बेंट से लड़ लड़के उनको सुना सुना के मैंने इसको कबर करवाया और यहां पे एक भी कबूतर निया यहां मने बेस टामन रखा हुआ है और यह देखिए यहां पे मेरा वो लोहे वो एक असामन रखा हुआ है जो टूल्स वगेरा होते ना कभी मेरे बाहर का एरिया मैं आपको खोल के दिखा देती हूं यह देखी है ना बहुत ही मस्त यहां हमारा में गेट लगा है कलोनी का और सही बताओं दोस्तों जब से मैं यहां पर आई हूं मुझे वनियर हो गया यहां बहुत अच्छा लगता है मतलग बहुत ही सेप्रेट बहु बहुत एच्छे लोग रहते हैं एक्चली यह गवर्मेंट कोईटान है यहां पर सारे गवर्मेंट अभी कारी रहते हैं और यह हमारा फ्लाइट है यह देखिए यहां से में रोड है सच बताओं दोस्तों जहां भी मैं पहले रही हूँ उससे पहले मुझे कभी इतना अच्छा नहीं लगा यह हमारी टंकिया जहां से हमें सप्लाइगा पानी यह आता है आज़ी दोस्तों एक मिट मैं ज़रा गेट लगा दूँ यह देखिए और यह अनायो रोने लगी जिससे मैंने इसको फिर से इसको जुला दिया यह कहती मुझे जुलाओ वीडियो नहीं बनाओ मेरी अनायो आपको जूले पर अच्छा लगता अब पार्क में भी यह जूला है ना बाबो अनायो देखना ममा को मारती है लाद मारती है यह यह लड़की लाद मारती है जूलते जूलते है व देखिए दोस्त हमेरियी मशीन दधी प्यारीं को वी चिज्ज लेती हुग तो बहुत है च्छी तरह लेती हू पनलब सारा इंटरनेट पर देखके कौन शद्युत देखी ए यह मारी मशीन है यह पिछली अभी लाच दिवाली पर खरीदीती यह पैना सॉनिक की है 12 वारंटी है और यह देखिए एको नावी की है और इसमें हमें 15 सेंसर मिलते हैं 15 और मेरी मशीन के कपड़े दुल गए है यह देखिए किती साफ कपड़े दोती है हाँ हथे में एक बार लगा लेती हूं यहां पर डिटर्जन डलता है और यहां पर लिक्विड डिटर्जन डलता है डिटॉल डलता है अब मैं अपने कपड़े दालूंगी थोड़े दिर मैं आप से मिलती हूं कपड़े डालूंगी ठीक है दोस्तों यह मेरा घर का बालकनी स अंदर का गेट है उसको मैं कभी किसी और टूर में आपको लूँगी अभी मैं अपने पूरा घर नहीं दिखाऊंगी मेरा घर तो और ही प्यारा है तो अभी मिलते हैं थोड़ी दिर बाद ओके दोस्तों अभी वीडियो को एंड मत करिए और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे क्योंकि मैं सौरी दोस्तों क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम बना रही हूं तो थोड़ा सा हिचकन तो होती है बट माफ करना कि अगर कुछ भी वर्डिंग गलत हो ओके दोस्तों और इसका जूला रुग गया है तो मुझे बोल रही है कि मुझे जुलाओ और यह आप कपड़े डालके ओके दोस्तें बताई कैसा लगा और सब्सक्राइब जरू किरिजिए गां कीजिएगा वैल आइकन दवा जिदा दिजिए गांजी यह देखें ना यू यहां पर पेर पेर को साफ कर रही है और हैंजी मेरे कपड़े डल गया है और यह देखिए एक घंटे में यह सूप जाएंगे एक दो घंटे में चूकि यह मशीन के कपड़े होते हैं तो दोस्तों हमें ज्यादा ही इसको मतलब इतना नहीं सुखाना पड़ता है थोड़ी ही महनत करना पड़ते हैं और अब हम चलते हैं अंदर क्योंकि अब नायू कह रही है कि अब जूल जूल और अपने हां पर उतर गई-पालो और संट को बोल लाई ने नंतर क्या क्का के श्यादा किदव मतलं को सब्सक्राइब कीजीए और सब्सक्राइब का शूलática क्या हो सब्सक्राइब किनल sich बाइ-बाइ, टेक्टे